नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे मुगल साम्राज्य के कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन को देखेंगे जो कि लास्ट ईयर एनटीपीसी के exam में पूछे जा चुके हैं और सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए, थ्योरी तो हमने देख लिया, अब हम एमसीक्यू क्वेश्चन देख लेते हैं जिससे आप लोग को आइडिया लग जाएगा कि कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जितने भी एनटीपीसी के exam में पूछे गए थे 2016 में सभी क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं और पहले क्वेश्चन को देखते हैं। पहले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया? पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि मुगल साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो मुगल साम्राज्य की स्थापना option number A Babur, Humayun, Akbar, Shahjahan. तो आप लोगों को सही आंसर पता होगा कि मुगल साम्राज्य की स्थापना बाबर के द्वारा 1526 में की गई थी। ठीक है, 1526 में की गई थी। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लेते हैं। मैंने बताया था चौदह सौ तिरासी को बाबर का जन्म हुआ था और बाबर ने कुल पांच बार भारत पे आक्रमण किया था। ठीक है, जिसमें से चार बार वो जीता था। 1519 में पहली बार आक्रमण किया था। आगे देखिएगा, पंद्रहवीं सदी में बाबर ने डैश खेल में भारत को लोकप्रिय बनाया था। तो पंद्रहवीं सदी में बाबर ने गोल्फ, पोलो, कबड्डी, कराटे। तो आंसर देखते हैं इस क्वेश्चन का, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मतलब पोलो में भारत को लोकप्रिय बनाया था पंद्रहवीं सदी में बाबर ने। ठीक है, आगे देखिए, इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। 1526 से 1530 तक बाबर ने पोलो खेल को भारत में लोकप्रिय बनाया था, जो कि आप लोग सभी जानते हैं बाबर के शासनकाल को। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, निम्न में से किस वंश के शासक को सुल्तान नहीं कहा जाता है? तो सुल्तान किस वंश के शासक को नहीं बोला जाता है? खिलजी, मुगल, लोदी, तुगलक। तो मुगल को बोला जाता था बादशाह। ठीक है ना, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. डिस्क्रिप्शन भी देख लेते हैं इसका। ठीक है, आगे देखते हैं, इसके डिस्क्रिप्शन को जल्दी से देखते हैं। देखिएगा, प्रथम मुगल शासक बाबर ने बादशाह की उपाधि ग्रहण करने के बाद मुगल बादशाहों को खलीफा के नाम से नाम मात्र अधिपत्य से मुक्त कर दिया और उसके उसी के साथ है मुगल साम्राज्य बादशाह बोले जाने लगा। ये मैंने आप लोगों को बताया था। किसी विदेशी सत्ता और अथवा व्यक्ति के अधीन नहीं रहे, जबकि विकल्प ये देखिएगा, ये मैंने आप लोगों को बता दिया था थ्योरी में। अगले क्वेश्चन को हम देखते हैं, ठीक है, क्योंकि समय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हम लोग के लिए। अगले क्वेश्चन को हम देखते हैं जल्दी से। निम्न में से मुगल सम्राट जिस जिन्होंने भारतीय उपमहाद्वीप पे प्रशासन किया था उसका सही क्रम, उल्टा सही क्रम, अंतिम से पहला कौन सा सही क्रम है, ये आपको बताना, अंतिम से पहला। तो सबसे अंतिम से पहला आपको बताना है। तो देख लीजिए ऑप्शन और मुझे कमेंट करके आप लोग बताइए कि अंतिम से पहला क्रम क्या होगा। ठीक है, अंतिम से पहला क्रम।
चलिए आप लोगों का समय खत्म होता है और सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बहादुर शाह द्वितीय, औरंगजेब, शाहजहां और अकबर। ठीक है ना, ये अंतिम से पहला सही क्रम है। और यहाँ देखिए अकबर 1556 से 1605 हो गया, शाहजहां 1627 से सोलह औरंगजेब सोलह से 1707, बहादुर शाह द्वितीय अठारह से अठारह तो ये ईयर आप लोग याद रखिएगा। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर पांच, देखिए क्या पूछा गया। अहमदनगर अहमदनगर की किस रानी ने बादशाह अकबर का विरोध किया था? रानी दुर्गावती पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन जीनत महल, तीसरा ऑप्शन है चांद बीबी और चौथा ऑप्शन है रजिया सुल्तान। तो रजिया सुल्तान को तो निकाल लीजिए, ठीक है, उसके बाद मुझे बाकी तीन ऑप्शन में से आप बताइए। तो सही आंसर हो जाएगा चांद बीबी, ठीक है, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा चांद बीबी, ऑप्शन नंबर सी। अब इसके बारे में कुछ जान लेते हैं कि ऐसा क्यों हुआ था, ठीक है। अकबर ने पंद्रह सौ तिरानवे में शहजादा मुराद अब्दुल रहीम खान खान खाना को अहमदनगर पर आक्रमण करने के लिए भेजा। पंद्रह सौ चौरानवे में अहमदनगर के शासक बुरहान उल मुल्क की मृत्यु हो जाने से राज्य में आंतरिक संघर्ष आरंभ हो गया और राज्य के एक दल ने मुराद को अपनी सहायता के लिए आमंत्रित किया, परंतु मुगल ने वहां पहुंचने से पहले वजीर ने विद्रोह को दबा दिया। स्वयं बीजापुर की की सीना सीमा पर जा बैठा और किले की सुरक्षा का दायित्व चांद बीबी को सौंप दिया। चांद बीबी ने इब्राहिम के साथ अल्पायु अल्पायु पुत्र बहादुर शाह को सुल्तान घोषित किया एवं उनकी संरक्षिका बन गई, मतलब बॉडीगार्ड बन गई बॉडीगार्ड बन गई। पंद्रह सौ पंचानवे में मुगलों ने अहमदनगर का घेरा डाला और कई महीनों तक चांद बीबी ने बड़ी योग्यता से किले की रक्षा की, ठीक है ना। तो ये पूरा कहानी था। आगे देखते हैं। आगे अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि लाल बलुआ पत्थर लाल बलुआ पत्थर का कौन सा प्रसिद्ध किला मुगल शासकों ने शाही शहर को शाही शहर को घेरता है, जिससे जहांगीर महल खास मह, महल शायद लिखा हुआ दीवाने खास और दो खूबसूरत मस्जिदें शामिल है। आगरा कोट, हुमायूं का मकबरा, उसके बाद उसके बाद हुमायूं का मकबरा, महाबली महाबलीपुरम के में स्मारकों का समूह स्मारकों का समूह, हम्पी में स्मारकों का समूह। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number A, Agra fort. Agra fort, ध्यान दीजिएगा ये आगरा में है, इसका निर्माण अकबर ने करवाया था, ठीक है ना।
आगरा के किला भारत का अति प्रसिद्ध एवं प्रसिद्ध किला है। यह किला आगरा शहर में यमुना नदी के किनारे के तट पर स्थित है। ऐसा माना जाता है कि यह किला बदलगढ़ नाम से के एक प्राचीन गढ़ के अवशेष पे स्थित है। लाल बलुए पत्थर से किले के अधिकांश भवन एवं प्राचीर को अकबर ने आठ सालों में बनवाया था। प्राचीन होगा शायद। आगरा के, आगरा किला धार्मिक एवं धर्मनिरपेक्ष दोनों के तरह से सुंदर भवन माने जाते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने बता दिया। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। निम्न में से कौन सा धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों रूप से प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्मारक इमारत उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सिकरी शहर से नहीं हुई है, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कुतुब शाही मकबरा, ठीक है। इसके बारे में कुछ हम जान लेते हैं, यहाँ देखिएगा। फतेहपुर सिकरी उत्तर प्रदेश में स्थित इसका निर्माण मुगल सम्राट मुगल बादशाह अकबर ने करवाया था। अकबर ने इसे अपनी राजधानी बनवाया था। यहाँ स्थित स्थलों में दीवाने दीवाने आम, दीवाने खास, बुलंद दरवाजा, पंचमहल, जोधा भाई जोधाबाई का महल, पच्चीसी दरबार और बीरबल का निवास प्रमुख है। कुतुबी कुतुब शाही मकबरे फतेहपुर सिकरी में स्थित ना होकर आंध्र प्रदेश के हैदराबाद में स्थित है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, देखिएगा। निम्न में से कौन सा इस समूह से संबंधित नहीं है? तो Buland Darwaza, Agra fort, gateway of India, Jodhabai का महल। तो गेटवे ऑफ इंडिया क्या हो जाएगा? नहीं, ये अलग हो जाएगा। गेटवे ऑफ इंडिया मुझे लगता है अंग्रेजों के समय का है, बाकी सब जो है ना वो मुगलों मुगल काल का है। यहाँ देखते हैं गेटवे ऑफ इंडिया महाराष्ट्र के शहर मुंबई में स्थित है। या किंग जॉर्ज पंचम महारानी मेरी के आगमन के अवसर पर बनवाया गया था इसे, ठीक है। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर नाइन होगा शायद। उन्हें सम्मानित करने के लिए बनवाया गया था, विशाल स्मारक है। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण अपोलो अपोलो बंदर पर करवाया गया था, बंदर पोर्ट पे करवाया गया था। इसे ब्रिटिश वास्तुकार जॉर्ज विटेटे ने डिजाइन किया था, जबकि बुलंद दरवाजा आगरा फोर्ट जोधाबाई के महल का निर्माण अकबर ने करवाया था। दिल्ली का प्रसिद्ध लाल किला किसके शासनकाल में बनवाया गया था? तो दिल्ली का प्रसिद्ध लाल किला किसके शासनकाल में बनवाया गया था? शाहजहां के शासनकाल में बनवाया गया था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। 1648 में इसका निर्माण करवाया गया था। चतुर्भुज आकार का किला बलुआ पत्थर से निर्मित होने के कारण लाल किले के नाम से प्रसिद्ध हो गया। इस किले के पश्चिमी द्वार पर लाहौरी दरवाजा एवं दक्षिणी दरबार पर दिल्ली का दरवाजा था। किस मुगल शासक ने ताजमहल बनवाया था? किस मुगल शासक ने ताजमहल बनवाया था? तो आप लोग सभी को पता है, शाहजहां ने बनवाया था। इसके बारे में फिर से कुछ हिस्ट्री हम जान लेते हैं, ऐसा तो सभी को पता है। मुगल शासक शाहजहां ने ताजमहल बनवाया था। ताजमहल के निर्माण के लिए शाहजहां ने भारत, ईरान एवं मध्य एशिया से डिजाइनरों डिजाइनरों, इंजीनियरिंग एवं वास्तुकला को एकत्रित किया था। ताजमहल की वास्तुकला में भारतीय, ईरानी एवं मध्य एशियाई वास्तुकला का संतुलन दिखाई पड़ता है। ठीक है, उसके बाद देखिएगा, वह ऐतिहासिक जगह चुने जो ग्वालियर मध्य प्रदेश में नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, हम देख लेते हैं पहले ऑप्शन, जय विलास महल, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि, गोलकुंडा किला, तेली तेली का मंदिर। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा गोलकुंडा किला। ठीक है ना, तो गोलकुंडा किला कहाँ पे है हम जानते हैं, यहाँ देखिएगा गोलकुंडा किला हैदराबाद के पश्चिमी भाग में हुसैन सागर झील के से लगभग 9 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस किले को कुतुब शाही वंश के शासक ने बनवाया था। इस प्रकार गोलकुंडे गोलकुंडा किला ग्वालियर मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है, जबकि यह विलास महल, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि और तेली ते, तेली का मंदिर तेली का मंदिर ग्वालियर मध्य प्रदेश में स्थित है। ठीक है, आगे देखते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट है। तो इतने ही क्वेश्चन थे, क्वेश्चन नंबर ग्यारह तक ही पूछे गए थे एनटीपीसी के exam में मुगल काल से। ठीक है ना, चलिए, तो अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज लाइक करके चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा। और मैं बता दूं, हिस्ट्री से ज़्यादातर जो प्राचीन हिस्ट्री होगा वहां से एक नंबर, मुगल काल या दिल्ली सल्तनत इन सबसे एक नंबर, मतलब यहाँ से दो नंबर, और जो आज़ादी का समय है फ्रीडम फाइट है वहां से तीन नंबर, मतलब टोटल चार से पांच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं हिस्ट्री में। ठीक है ना, तो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। आशा करता हूं कि आज का दिन आप लोग का काफी अच्छा रहा। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.